दोस्तों, आज हम एक बेसुरे सांसद के बारे में बात करेंगे। बेसुरा, जिसका कोई सुर न हो, अवाट बवाट जो चाहे वह बोले, न विधि के विधि का कोई संज्ञान है और ना ही लोक लाज। ऐसा ही एक बेसुरा सांसद है। सांसद का नाम है चिंतामणि मालवीय। यह उज्जैन से चुना गया है, भारतीय जनता पार्टी का सांसद है और एक बेसुरा हिंदू महासभा का कोई लीडर है। दोनों को बेसहुरा, बे, बेसुरा मैं कहूँगा। इन लोगों ने कहा है कि रात भर जलाऊंगा पटाखे, सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा। दोस्तों, मैं कई दिन से लगातार पर्यावरण संरक्षण की बात कर रहा हूँ। दशहरा के दिन से ही डीएलडब्ल्यू में एक वीडियो किया था जिसमें हमने बताया था कि दुर्घटनाएं होंगी, यह धुआं किस तरह से जीवन तबाह कर रहा है, प्रदूषण पैदा हो रहा है। यह भी बताया था कि इस प्रकार की दुर्घटनाएं कभी भी हो सकती हैं, भगदड़ कभी भी मच सकता है। दूसरे दिन अमृतसर में बड़ा हादसा हुआ था। दीपावली की चर्चा करते हुए मैंने कल एक वीडियो किया था जिसमें हमने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट के उस विनिश्चय का हवाला देते हुए कहा था कि वाराणसी में ही इतने पटाखे हैं कि कभी भी विस्फोट हो सकता है। विस्फोट हो भी गया। आप देख सकते हैं वाराणसी मकान में धमाका, दो की मौत, घायल भी लोग हैं। इस तरह की और भी घटनाएं होंगी। कोई भी दीपावली बाकी नहीं गया है जिस दीपावली में इस तरह की घटनाएं न हो, लोगों का बहुमूल्य जीवन नष्ट न हो और जान माल का खतरा उत्पन्न न हो। अब पता नहीं मोदी जी क्या कर रहे हैं। बहनों भाइयों हरियाली बचाओ, हरियाली बचाएंगे, बहनों भाइयों पर्यावरण बचाओ, गंगा बचाओ, ये क्या हो रहा है? कान पकड़ के मोदी जी ऐसे अपने बेसुरे सांसद को बाहर कर दीजिए। आप जिसको टिकट दोगे वही जीतेगा। लेकिन ये पता नहीं कौन कौन ये साक्षी महाराज कभी उल्टा सीधा बोलता है, दस बच्चे पैदा करो। अरे तुम्हें क्या पता कि किस प्रकार कुपोषण, बच्चे कुपोषित हैं, गाल धंस गया है, महिलाएं कुपोषित हैं, स्तन में दूध नहीं है, बच्चा हुनक हुनक करके दूध पीने की चेष्टा कर रहा है। मुझे याद आ रहा है हमारे एक मित्र हैं डॉक्टर के एन लाल, होम्योपैथ के चिकित्सक हैं। उन्होंने चार लाइन की कविता सुनाया था, मुझे स्मरण हो रहा है। आ, आ, उस उसमें उन्होंने यह बताया था कि किस प्रकार आ, बच्चा दूध पीने की चेष्टा कर रहा है और माँ की छाती में दूध रही है। माँ की सूखी छाती पर हुनकता बच्चा, माँ की सूखी छाती पर हुनकता बच्चा, यानी कुछ है नहीं, एकदम कुछ लग नहीं रहा है कि स्तन में दूध है, एकदम यह एक तरह से चेस्ट सपाट हो गया है। माँ की सूखी छाती पर हुनकता बच्चा हुनक करके दूध पीने का प्रयास कर रहा है।
माँ की सूखी छाती पर हुनकता बच्चा, एक ऐसी भी फोटो संसद में लगाई जाए, एक ऐसी भी फोटो संसद में लगाई जाए। चलिए अब मैं एक और समाचार का उल्लेख कर रहा हूँ। यह कल दिल्ली से दिल्ली से माननीय सर्वोच्च न्यायालय के एक टिप्पणी को बता रहा है, गर्भ में पल रहे बच्चों पर भी पड़ रहा है प्रदूषण का असर। सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने इस तरह की टिप्पणी किया है कि जो गर्भ में पल रहा बच्चा, अभी हमारी बात कुछ स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं से हो रही थी, कुछ जो महिला कार्यकर्ता हैं, महिला चिकित्सक हैं, तो उन लोगों ने बताया कि सात महीने में, छः महीने में बच्चों के पैदा होने, गर्भ में ही उन्हें मर जाने और तमाम भयंकर बीमारियों से ग्रसित होने के मामले लगातार प्रकाश में आ रहे हैं। इसमें भी पोल्यूशन है, धुआं धुआं, चारों तरफ धुआं, जहरीला धुआं, चारों तरफ धूल उड़ रही है और लोगों के फेफड़े संक्रमित हो रहे हैं, आ, कैंसर जैसी घातक बीमारियां हो रही हैं। पता नहीं इस इसने कितनी पढ़ाई किया है, मुझे तरस आ रहा है। और मैं अच्छे ढंग से इस चेहरा भी इसका ऐसा लग रहा है जैसे लेमैन हो। सांसद जी, तुमसे अच्छा तो कोई मूर्ख होगा। और मैं वहाँ के लोगों से अपील करना चाहूँगा, जाकर के भी करूँगा कि इसको हरा दें, बुरी तरह से हरा दें। यद्यपि ऐसे बेसुरे ऊट पटांग, ऊल जलूल और कुतर्कों पर आधारित भाषण करने वालों की बहुलता है। एक कोई गिरिराज महाराज हैं, पता नहीं क्या है, एक कौन साध्वी हैं, ये सब बटोर बटोर के पता नहीं कहाँ से लाए हैं इन लोगों को। फिजूल का क्या बोल देंगे कुछ कहा नहीं जा सकता। मैं भर्त्सना करता हूँ इनकी, निंदा करता हूँ, और गुड सेंस तो इसको आएगा ही नहीं कि गुड सेंस की कामना करें। और प्रधानमंत्री जी से अनुरोध करूँगा कि अगर कुछ अच्छा चाह रहे हैं तो कान पकड़ करके ऐसे लोगों को बाहर करें। इन्हें क्या पता कि पटाखे फूटने से किस प्रकार लोगों का हार्ट अटैक हो सकता है, भैंस और गायों के पेट से बच्चा बाहर आ जाएगा। आ, मैं कई बार देखा हूँ, जैसे शादी विवाह में लोग मानते नहीं हैं, कई बार तो मैं वहाँ से निकल गया, कहीं फायर हुआ कह करके निकल गया, एक जगह तो मैं धरने पर बैठ गया, फायर रुक नहीं रहा था, अग्नियास्त्र से सब फायर किए जा रहे थे, मैं कुर्सी से उतर करके ज़मीन पर बैठ गया। उसके बाद लोगों ने कहा, कई लोगों ने कुछ कहा, भैया ये नहीं मानेंगे इनको, बस यही बीमारी है, अब खुशी का अवसर है। बेटा तुम्हें क्या पता कि इस खुशी के अवसर पर कितने लोगों की जानें गई हैं। तो फायर होने से और पटाखे छूटने से हार्ट अटैक हो जाएगा, बकरी के पेट से बच्चा आ जाएगा, भेड़। और मैं बता रहा था पक्षियों को जैसे रात को पक्षियाँ अपने अपने आश्रय में होती हैं, अपने घोंसले में होती हैं, जहाँ पे उनका स्थान है। जैसे ही पटाखे आप रात को छोड़ रहे हैं, आप देखेंगे तोता, मैना, गौरैया सब निकल करके ऐसे आसमान में, आप कभी ध्यान दीजिएगा, गिर जाते हैं, मर जाते हैं। भैया देश का कल्याण कैसे होगा? ठीक है, मुझे जिसको जो कहना होगा कहेगा, लेकिन देश की सेहत के लिए, पर्यावरण की सेहत के लिए, अपने ही बच्चों के बेहतर भविष्य के लिए इस बात की आवश्यकता है कि दीपावली, अच्छा किसने कहा कि दीपावली हम पटाखे छोड़ेंगे तभी दीपावली बनेगी? हम ग्रीन पटाखों का आविष्कार करें, हम उन्हें विकसित करें और हम दिए जलाएं। मिट्टी की दिए तो आपने छोड़ दिया, जो हमारे, हमारी शानदार परंपरा थी, आदर्श पक्ष था जो दीपावली का, आपने दिया तो छोड़ दिया। हम तेल जलाते थे, सरसों के तेल जलाते थे, वह तो आपने छोड़ दिया, उसके स्थान पर झालर, चाइनीज झालर लगाने में शर्म तो नहीं आएगी, लेकिन आप कहेंगे पटाखे हम छोड़ेंगे। ठीक है भैया, आगे पीछे सबको दंड मिलेगा और हमारी पीढ़ियाँ, हमारे बच्चे, हमारे ही नौनिहाल, हमारी ही जनरेशन, हमारी ही कौमें हमसे तीखा सवाल करेंगी, डांट करके पूछेंगी, देश का नुकसान हो रहा था, सृष्टि का विनाश हो रहा था, आप क्या कर रहे थे? हमारे पास कोई जवाब नहीं होगा। पुनः जो हिंदू महासभा वाले हैं, जो भी होंगे इस तरह के लोग, जो भी होंगे, किसी महासभा के होंगे, किसी जाति वर्ग कौम के होंगे, डट करके उनकी निंदा, उनकी भर्त्सना करना ही होगा, नहीं तो फिर भैया देश का कल्याण नहीं होगा। आर्टिकल 21 संविधान का देश के सभी लोगों को संपूर्ण गरिमा के साथ, सुरक्षा के साथ जीवन जीने का अधिकार प्रदान करता है, जिसका हनन होते हुए हम नहीं देख सकते। आज हम हैं 25 अक्टूबर 2018 को अपने गृह जनपद गाजीपुर में नागरिक कर्तव्यों का पालन करते हुए। धन्यवाद।